अध्यात्म का ज्ञान कराने समय समय पर आते हैं महापुरुष, और आपको महापुरुषों की शरण में जरूर जाना चाहिए, उनकी संगति करनी चाहिए ताकि आत्मा का कल्याण हो सके। बड़े भाग मनुष्य तनु पावा, सुर दुर्लभ सब ग्रंथ ही गावा, साधन धाम मोक्ष कर द्वारा, पाई न जोही पर लोक संभारा। अर्थात बड़े भाग्य से ये मानव शरीर हम सबको मिला है। सभी ग्रंथों ने यही दर्शाया है कि मानव शरीर देवताओं को भी दुर्लभ है। ये साधन का धाम है और मोक्ष का दरवाजा भी है। इसे पाकर जिन्होंने अपने मानव जीवन को परलोक को नहीं संवारा, वह लोग अभागे हैं। भगवान तुलसीदास जी भी कहते हैं, बड़े भाग पाइए सत्संगा, बिन ही प्रयास होई बब बंगा। संतों का संग और प्रभु की जब विशेष कृपा होती है तभी जाकर सत्संग की प्राप्ति होती है। एक साधक को भगवान की कृपा प्राप्त हो जाती है जब वह संतों की शरण में जाते हैं। और जो भगवान रूपी परम प्रकाश है उसका ज्ञान सिर्फ कोई sadguru ही करवा सकते हैं, अन्यथा आप हम सब किताबों में इन मंत्रों को पढ़ पढ़ कर अपने जीवन को ही नहीं अपने भाग्य को, अपने परलोक का नष्ट कर रहे हैं। हमें मंत्रों से नहीं, अपने अंदर की जो आत्मा रूपी जो प्रकाश पुंज है, जो भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को महाभारत के उस महान विराट युद्ध में जो उपदेश दिया, जो ज्ञान दिया, भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को उस परम प्रकाश के बारे में जो रहस्य बताया है, और भागवत गीता में तो सब कुछ लिखा है, पर भागवत को कोई पढ़ना नहीं चाहता। सुनते हैं पर किसी को समझ में नहीं आ रहा। हम सब भगवान कृष्ण की जीवन लीला को जानते हैं। भगवान ने माखन खाया, भगवान का जन्म जेल में हुआ, पर हम ये नहीं देखते कि भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को क्या रहस्य बताया। जो परम रहस्य है वह भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बड़े ही विस्तार पूर्वक से बताया है, पर हम एक कहानियों के सार के पीछे घूमते हैं, असली तत्व को नहीं जानने की कोशिश करते। इसीलिए संतों की शरण में जाकर उस असली तत्व प्रकाश पुंज को जाने और तब जाकर मुक्ति मिलती है। भगवान श्री कृष्ण कहते हैं, अर्जुन, ये इंसान का जो शरीर है, प्राणी का जो शरीर है, ये नश्वर है, पर जो शरीर के अंदर आत्मा रूपी जो जीव है, जो निवास करता है, असली तत्व वही है। और जब इंसान की प्राणी की आत्मा परमात्मा से मिल जाती है, उसका जन्म नहीं होता, वह उस परम प्रकाश पुंज में समा जाता है। जिस तरह हम नदियां समुद्र में समा जाती हैं और वह समुद्र ही कहलाती हैं। पहाड़ों से निकलती जलधारा एक बड़ी नदी का विशाल रूप बना लेती है और वह अपनी पहचान एक नदी के रूप में कराती है। जैसे माँ गंगा, सरस्वती, जमुना, अर्थात बहुत सारी ऐसी नदियां हैं जिनका नाम बड़े बड़े अक्षरों में है, पर जब वह समुद्र में जाती हैं तो वह सब समुद्र ही कहलाती हैं। इसीलिए जब एक प्राणी अपनी आत्मा को परमात्मा में मिला लेता है, वो भी परमात्मा रूपी प्रकाश पुंज हो जाता है। इसीलिए संतों के शरण में जाएं और अपने आत्म कल्याण का मार्ग ढूंढे ढूंढें।
जिससे सदगति प्राप्त हो। और जो इंसान अपने गुरु पर निष्ठा भक्ति से उनकी सेवा करता है, उसे अवश्य ही उस परम प्रकाश पुंज के दर्शन होते हैं, जो हर प्राणी के अंदर विद्यमान है। जिस तरह समुद्र मंथन मंथन हुआ, चौदह रत्न निकले, वही समुद्र हमारा शरीर है। इसको सिर्फ मंथन करने की जरूरत है। इसके अंदर लाखों हजारों ऐसे रत्न हैं जिनका प्रकाश से आप, जिनके प्रकाश से आप पूरे अपने समाज को जगमई कर सकते हैं। इसलिए संतों की शरण में जरूर जाएं और अपना कल्याण करें। मेरी भी यही दुआ प्रार्थना है परमात्मा से, आप सबका कल्याण हो, आपके ऊपर भगवान की असीम कृपा प्राप्त हो। हरिओम, जय गुरुदेव, श्री राधे राधे।